सालों बाद देश पर एक संकट फिर से आया है और ये संकट आया है आसमान से। यह आफत पाकिस्तान के रास्ते भारत में दाखिल हुई है। हम बात कर रहे हैं टिड्डियों के उस अटैक की जो किसानों की आफत बन चुकी है। कोरोना काल में ये टिड्डियां किसानों के लिए परेशानी बन चुकी हैं, लेकिन टिड्डियों के बढ़ते खतरे को देखते हुए अब यूपी सरकार ने इस संकट से निपटने के लिए टिड्डी प्रभावित जिलों के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। इसके अलावा टिड्डी नियंत्रण के लिए सरकार ने कई टीमों का गठन भी किया है और लोगों को टिड्डियों का हमला होने पर उन्हें भगाने के लिए शोर मचाने के निर्देश दिए गए हैं। टिड्डियों की वजह से इन दिनों ललितपुर, आगरा, मथुरा, मुजफ्फरनगर, शामली और बागपत के अलावा बुंदेलखंड के कई जिलों में ये शामिल है।
किसानों पर आई आसमानी आफत। कोरोना काल में आसमान के रास्ते tiddi dal का हमला। लॉकडाउन के बीच टिड्डियों का दल एक नया सिरदर्द बन गया है किसानों के लिए। फसल भले ही कट चुकी हो, लेकिन नई फसल के लिए भी ये टिड्डियां आफत से कम नहीं हैं। यही वजह है कि किसान अब कोरोना के साथ साथ टिड्डियों से भी जंग लड़ने की तैयारी कर रहे हैं।
हैं पूरी तरह से। प्रशासन जो भी है वो भी मुस्तैद कर रही है और जो भी छिड़काव के लिए दवा जानकारी दे रही है उसके लिए हम लोग तैयार हैं कि मतलब दवा मतलब हमेशा मतलब उनको भगाने के लिए पूरी तरह से मुस्तैद हैं।
टिड्डियों का जो है कि झुंड बन के आ रहा है और हम किसानों के फसल चट कर जा रहे हैं। इसको हम लोग जागरूक हो गए हैं। इसको जैसे खेत में कुछ धुआं करके जो है टीन डब्बे पीट करके और इस तरह से अपनी फसलों की रक्षा कर रहे हैं।
राजस्थान, हरियाणा और यूपी में आतंक मचाने वाली टिड्डी इन दिनों लॉकडाउन में कोरोना वायरस के बाद दूसरी सबसे बड़ी चिंता का विषय बनी हुई है। लेकिन आखिर ये टिड्डियां भारत पहुंची कैसे, इस बात को समझना भी बेहद जरूरी है। विशेषज्ञों का मानना है कि उत्तरी हिंद और अरब सागर में दो हज़ार अठारह में आए साइक्लोनों की वजह से सऊदी अरब में मौसम में भारी फेरबदल हुआ था। वहां बारिश के बाद रेगिस्तानी इलाकों में भी पानी भर गया था। ये वही अरब रेगिस्तान है जहां टिड्डी पाई जाती थी और इस मौसम में बदलाव के बाद वहां भयंकर tiddi dal सामने आए। अनियंत्रित यही tiddi dal अरब से यमन और ओमान पहुंच गए। वहां भी बारिश ने टिड्डियों को पनपने का मौका दिया। अब हवा के रुख के चलते पाकिस्तान के रास्ते भारत पहुंच चुकी tiddi dal किसानों में हड़कंप मचाए हुए है।
tiddi dal बहुत सालों से चल रही एक प्रक्रिया है, ये नेचुरल प्रोसेस है और बहुत वर्षों से ये आतंक चलता रहा है। अभी पिछले कुछ सालों में ये कम रहा है, लेकिन जानकारी के मुताबिक ये जो ब्रीड होती है टिड्डियों की, ये किसी भी वेजिटेशन पे पूरे ग्रुप पे हमला करती है। ग्रीन वेजिटेशन पे सारी ये फीड करती हैं और अपने वजन का कई गुना ग्रीन वेजिटेबल को खा जाती है। उस वेजिटेशन को खा जाने की वजह से जो फसल लगी रहती है वो पूरी की पूरी एक ही रात में गायब हो जाती है। पेड़ों के ऊपर अटैक हो जाए या बाकी ग्रीनरी पे अटैक हो जाए, वो पूरा का पूरा पेड़ पतझड़ के बराबर हो जाता है और इस प्रकार से वो नुकसान पहुंचाती हुई आगे बढ़ती रहती हैं। कुल मिला के इसमें किसानों का बहुत ज़्यादा नुकसान है। इसके बाद जो सब्जी उगाते हैं, इसके बाद जो आम के या बाकी जो जिनके बगीचे हैं, उन लोगों को बहुत मैक्सिमम नुकसान होता है, करने से नहीं हो पाता है। इसका मास स्केल पे यूज़ करना पड़ता है और जब tiddi dal रात को रेस्ट करता है केवल उसी टाइम स्प्रे इसका इफेक्टिव भी रहता है कि बहुत मास एरिया में स्प्रे करके जितना भी दो चार किलोमीटर का उनका स्प्रेड होता है उस पूरे एरिया में सारा स्प्रेड स्प्रे करके अगले दिन उसको उड़ने लायक ना छोड़ा जाए।
राजस्थान और मध्य प्रदेश के कई राज्यों में आफत का सबब बने tiddi dal को लेकर अब वाराणसी जिला प्रशासन अलर्ट मोड में है। किसानों को जागरूक करने के साथ ही उन्हें खेत में दवाएं कैसे छिड़के इसके बारे में बताया जा रहा है। वहीं किसान भी tiddi dal को लेकर सतर्क है।
जो tiddi dal है उसका जो आक्रमण हुआ है वो राजस्थान से बढ़ता हुआ फिर मध्य प्रदेश और यूपी में जो एंटर अभी कर गया है, उसको लेके ही शासन के निर्देश प्राप्त हुए हैं कि पूर्वांचल में भी अब अलर्ट मोड पे सभी को रखा जाए। उसी के तहत कृषि विभाग को हमने अलर्ट मोड पे रखा है। इसमें जिन भी केमिकल्स का यूज़ होना है उनकी सारी स्टॉक टेकिंग हम लोग कर रहे हैं। इसके साथ ही किसानों को एडवाइजरी जारी की गई है कि अगर कहीं से भी ऐसी जानकारी मिलती है तो वे तत्काल कृषि विभाग को सूचित करें। इसके साथ ही एक दो दिन में हम लोग ग्राम लेवल पे ग्राम प्रधान और सरकारी जितने भी सरकारी हमारे कर्मचारी होते हैं ग्राम स्तर के कटिंग एज के, उन सबको भी हम लोग अभी सेंसिटाइज करने जा रहे हैं। अभी तक हालांकि जो जानकारी मिली है वो ये है कि बुंदेलखंड और पश्चिम उत्तर प्रदेश से होते हुए tiddi dal दिल्ली की तरफ जा रहा है और हो सकता है कि उसका पूर्वी उत्तर प्रदेश में कोई फ़र्क ना पड़े, लेकिन इसके बावजूद भी कब किसकी मूवमेंट चेंज हो जाए इसकी एहतियात के लिए हम लोग अभी एक दो दिन में प्रयास कर रहे हैं। कोशिश हमारी होगी कि तीन चार दिन में पूरी प्रिपेयर्डनेस हो जाए। आसपास के ज़िलों से जब क्रॉस करती हुई आएगी उसकी एडवांस इन्फॉर्मेशन का सिस्टम यूपी गवर्नमेंट ने डेवलप किया है।
आपको बता दें कि tiddi dal झांसी, ललितपुर और हमीरपुर जिले को अपनी चपेट में ले चुका है। ऐसे में वाराणसी जिलाधिकारी की माने तो पूर्वांचल और वाराणसी के खेतों में फसलें न होने के कारण थोड़ी राहत है, मगर फिर भी आगे की फसल कहीं प्रभावित न हो इसके लिए तैयारी पूरी है। आइए अब आपको टिड्डियों से जुड़ी कुछ खास जानकारी भी बताते हैं। ये एक दिन में एक सौ साठ किलोमीटर तक सफर तय कर सकती है। उन्नीस सौ चौवन में उत्तर पश्चिमी अफ्रीका से ब्रिटेन तक का सफर तय किया। उन्नीस सौ अट्ठासी में पश्चिमी अफ्रीका से कैरिबियाई देशों में गई। सबसे बड़ा दल सात सौ चालीस वर्ग किलोमीटर तक हो सकता है। एक किलोमीटर क्षेत्र में चालीस से अस्सी मिलियन टिड्डी हो सकती है।
ये एक दिन में साल भर में ढाई हजार व्यक्तियों के बराबर खाना खा लेती है। ये टिड्डी एक दिन में खुद के वजन के बराबर खाना खाती है। बड़ा दल एक दिन में उन्नीस करोड़ किलो सूखा पादप खा जाते हैं। चीन में तीन टिड्डी हमले में तीन बार भयंकर अकाल पड़ा था। ये हवा में पाँच हजार फीट की ऊंचाई तक उड़ सकती है। टिड्डी की उम्र महज नब्बे दिन होती है। इनसे दुनिया के करीब साठ देश प्रभावित हैं। tiddi dal जो पाकिस्तान से चलकर आया है और राजस्थान, मध्य प्रदेश तक पहुंच गया है और टिड्डियों का एक दल झांसी की तरफ ललितपुर में पहुंच गया था, जिसमें फसलों को काफी नुकसान किया था। ज्वार, मक्का आदि फसलों को काफी नुकसान पहुंचाया है। tiddi dal करोड़ों की तादाद में होता है। टिड्डियों से बचने के लिए पूरी तैयारी है। इसके लिए किसानों को स्पेशल छिड़काव की सलाह दी जा रही है, जिससे किसानों को टिड्डियों से बचाया जा सके।
tiddi dal अगर पूर्वांचल में घुसा और बनारस में आया तो इसे किसी भी कीमत पर सफल नहीं होने देना है। वाराणसी जिला प्रशासन की ये मुहिम है। वाराणसी के जिलाधिकारी ने इसे अभियान के तौर पर लिया है। आपको बता दें कि इसे लेकर किसानों के बीच जागरूकता की मुहिम चलाई जा रही है और इसके साथ ही फसलों में केमिकल का छिड़काव करने के लिए भी बात बताई जा रही है। कैमरामैन विशेष के साथ नीतीश कुमार पांडे, ABP Ganga, वाराणसी।
टिड्डियों के संकट पर कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही का क्या कुछ कहना है वो आपको सुनवाते हैं।
देखिए, टिड्डियों का राजस्थान की ओर से आने का समाचार प्राप्त हुआ था और चौथे रोज ही हम लोगों ने मीटिंग करके और उसको सभी अपने बॉर्डर के जिलों को अलर्ट कर दिया था। हमारे प्रमुख सचिव ने सभी संबंधित जो बॉर्डर जिले के जिलाधिकारी थे और कृषि विभाग के अधिकारी थे, उनके साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करके और उन्हें बचाव करने के लिए किस प्रकार से बचाव करें और छिड़काव के माध्यम से उनको रोका जा सके, इसके बारे में जागरूक किया। उन सभी जिलों को पाँच पाँच लाख रुपए छिड़काव के लिए हम लोगों ने तुरंत उपलब्ध करा दिए और टी आर ट्वेंटी सेवन से भी इस बात की व्यवस्था की गई है कि जरूरत पड़ेगी तो और धनराशि जो है वो वहाँ पर जिला मजिस्ट्रेट के माध्यम से वो ले सकेंगे। किसानों को जागरूक किए जाने के लिए कहा गया है कि वो tiddi dal जब आती है तो शोर मचाएं, थालियाँ पीटें, तालियाँ पीटें, जिनकी शोर से वो वहाँ से भाग सकें। तो इस तरीके से अखबारों के भीतर हमारे खास तौर पर झांसी मंडल के, बांदा चित्रकूट मंडल के और आगरा और अलीगढ़ मंडल के भीतर जो बॉर्डर के हमारे जिले हैं मध्य प्रदेश और राजस्थान, उनको सचेत किया गया है। परसों झांसी में और ललितपुर में फायर ब्रिगेड की गाड़ी लगा करके उनको छिड़काव भी करा।